Arth Parkash देखने में तमाम भाई बहनों को डॉक्टर स्वास्थ्य शर्मा का नमस्कार। प्यारे भाई बहनों, आज हम बात करेंगे बड़ौदा उपचुनाव की, यानी रिजल्ट की बात करेंगे आज हम। पहले हम विश्लेषण की बात करते थे, आज रिजल्ट की बात करेंगे। जैसे आपको पता है कि कल बड़ौदा उपचुनाव जो हरियाणा में था उसका रिजल्ट आ चुका है और हुड्डा ने, congress ने अपना गढ़ उसी तरह बचा कर रखा है, यानी बड़ौदा के अंदर हुड्डा की चौधर वैसी की वैसी बरकरार है। ये बहुत बड़ी बात है कि jjp भाजपा यानी गठबंधन का कैंडिडेट कहेंगे, पिछली बार जो कैंडिडेट थे वो गठबंधन के नहीं थे, अलग-अलग खड़े थे, लेकिन इस बार गठबंधन के कैंडिडेट योगेश्वर दत्त जो पहलवान है वो यानी चुनावी अखाड़े के अंदर ये शिकस्त हासिल हो गई है उनको, और congress के प्रत्याशी इंदू राज ने साठ हजार छह सौ छत्तीस वोट ली हैं और योगेश्वर ने पचास हजार सत्तर यानी दस हजार की लीड से congress ने ये सीट जीत ली है। अब दूसरे शब्दों में हम कहेंगे कि जैसे आपको पता है कि भारतीय जनता पार्टी ने बिहार में बहुत अच्छा प्रदर्शन किया, जो उपचुनाव अदर स्टेट्स में हुए, मध्य प्रदेश में हुए थे, वहां पर भी अच्छा प्रदर्शन किया। तो क्या कारण है कि हरियाणा के अंदर वो स्थिति नहीं हो सकी? क्या कारण है? जैसे हम सब, हम जैसे हम सबको पता है कि जैसे प्रदेश अध्यक्ष, स्टेट के प्रदेश अध्यक्ष अपने चौधरी ओम प्रकाश धनखड़ बने, उन, उनके बनने के तुरंत बाद ये एक उपचुनाव आ गया। यानी उपचुनाव यानी इसमें कहा जाता है कि सरकार की नीतियों का एक परीक्षा होती है, जिसमें देखा जाता है कि जनता वो नीतियों को मानती है कि नहीं। और ये धनखड़, धनखड़ के लिए भी बहुत बड़ा एक चुनौती थी और वो चुनौती को झेल नहीं सके। और आज की डेट में जैसे वो पहले कहते थे भारतीय जनता पार्टी स्टेट की कि हम ये चुनाव विकास के नाम पर लड़ेंगे, और दूसरी तरफ चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा और congress पार्टी ये कह रहे थे हम ये चुनाव विश्वास की ऊपर लड़ेंगे। यानी आज की डेट में हम कह सकते हैं कि विश्वास विकास पर हावी रहा। यानी हम और दूसरे शब्दों में कि चौधरी और, और जैसे जे jjp भाजपा, jjp भाजपा का गठबंधन था यहाँ पर, और पिछली बार गठबंधन ना होते हुए सैंतीस हजार वोट मिली थी bjp को और पैंतीस हजार वोट मिली थी jjp को। अब हम बात करेंगे कि congress, congress ने अपनी वोट बैंक में इजाफा किया है। अब जो स्थिति है, यानी दूसरे शब्दों में कि भारतीय जनता पार्टी का अश्वमेध यज्ञ का घोड़ा बड़ौदा के अंदर congress ने रोक लिया है। यानी चारों तरफ अगर भगवा फहराया जा रहा है, लेकिन उसके बीच में congress ने बड़ौदा सीट जीतकर अपनी उपस्थिति दर्ज कर ली है। अब हम इस सीट पर अवलोकन करेंगे क्या कारण है कि ये सीट, जैसे हम सब जानते हैं कि इलेक्शन खत्म हो जाता है तो उसके बाद कैंडिडेट हा, हा, हार जाता है, मुख्यमंत्री अपने काम करने शुरू करते हैं, लेकिन कैप्टन, कैप्टन किस तरह से बचेगा, अपनी, अपनी ये असफलता को किस तरह से छुपा सकेंगे, ये सबसे बड़ा प्रश्न है चौधरी ओम प्रकाश धनखड़ जी के ऊपर, क्योंकि धनखड़ जी का एक प्रथम इलेक्शन था उपचुनाव और हरियाणा के अंदर उपचुनाव ये हार चुके हैं भारतीय जनता पार्टी। तो क्या कहा जब चिंतन शिविर होगा और हाई कमान के आगे एक वो असहज स्थिति महसूस करेंगे। अगर हाई कमान को अगर ये वो ये कहते हैं, तीन शब्द तीन बातें हैं जो कह सकते हैं। एक वो कह सकते हैं कि कोरोना काल के अंदर इलेक्शन हुआ, दूसरी ये बात कह सकते हैं कि किसान मोर्चा, किसान जो बिल था उसके कारण हमारी वोट बैंक कम हुआ है। तीसरी तीसरी वो ये कह सकते हैं कि, कि तालमेल की कमी। अगर ये तीनों चीज़ें देखा जाए तो कोरोना की स्थिति तो बिहार में भी थी, जो किसान जो बिलों का बिल का ऑपोजिशन थी वो भी बिहार में थी। तो क्या कारण है कि हरियाणा के अंदर भारतीय जनता पार्टी वो मुकाम नहीं हासिल कर सकी जो बिहार के अंदर कर सका? यानी वो ये बात नहीं कह सकते। अगर वो ये कहते हैं कि पचास हजार सत्तर हमारी हमारी वोटें पड़ी है, पिछली बार bjp को सैंतीस हजार वोट पड़ी थी, हमारी ये, ये हमारी अचीवमेंट है कि हमने दस हजार वोट आगे बढ़ाई है, लेकिन उस पर, उस पर भी ये प्रश्न चिन्ह लग जाएगा, क्योंकि सहयोगी पार्टी जजपा ये भी कह सकती है कि इसमें अकेली bjp की वोट नहीं है, इसमें हमारा भी योगदान है। यानी चारों तरफ अगर असहज स्थिति है आज की डेट में, वो चौधरी ओम प्रकाश धनखड़ की है कि वो पार्टी हाईकमान को ये क्या जवाब देंगे। और आज की डेट में जैसे हम सबको पता है कि भारतीय जनता पार्टी बिहार में भी अपना परचम लहरा, परचम लहरा रही है, क्योंकि ये स्थितियां जो हरियाणा में थी वो ही बिहार में थी। तो इसका मतलब आज की डेट में हम ये समझें कि जनता ने जो विश्वास पर मोहर लगाई है हरियाणा के अंदर कि वो मौजूदा सरकार की कार्य प्रणाली से नाखुश है। क्या जो विकास की बात सरकार करती आई थी इस इलेक्शन में, वो विकास को जनता, जनता को क्यों दिखाई नहीं दिया? क्या कारण थे जो दिखाई नहीं दे सका? क्या कारण थे कि भारतीय जनता पार्टी को उपचुनाव के अंदर भी, जो कहा जाता है कि अक्सर उपचुनाव रूलिंग पार्टी ही जीतती है, लेकिन फिर भी वो, वो उपचुनाव के अंदर वो अपनी परफॉर्मेंस पार्टी नहीं दिखा सकी। यानी कहीं ना कहीं अगर हम ये भी कह सके कि मोदी लहर, क्या bjp, तीसरा प्रश्न ये आता है जनता के मन में भी है कि स्टेट bjp पूर्ण रूप से सेंटर के ऊपर डिपेंड है, क्योंकि इस इलेक्शन के अंदर मोदी जी नहीं आए थे, शायद इसके कारण तो नहीं है कि भारतीय जनता पार्टी ये इलेक्शन हार गई। ये बहुत से तथ्य हैं जो भविष्य के अंदर धनखड़ जी के जहन में होंगे और हाई कमान धनखड़ जी से ये बात पूछ भी सकती है। लेकिन मौजूदा स्थिति के अंदर हुड्डा ने ये दिखा दिया है, जो, जो योगेश्वर दत्त पहलवान थे, वाकई उन्होंने पहलवानी के अखाड़े के अंदर गोल्ड मेडल जीते, लेकिन राजनीति अखाड़े के अंदर दूसरी बार शिकस्त चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने आज की डेट में दे दी है और अपना वजूद वहां पर कायम कर लिया है बड़ौदा के अंदर, यानी बड़ौदा का किला उन्होंने फतेह कर लिया है। और चारों तरफ भारतीय जनता पार्टी के भगवे के बीच में अगर congress की कोई मशाल लिए खड़ा है, वो चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा ये बरोदा इलेक्शन की जीत के जरिए ले खड़े हैं। इसको हम कोई अतिशयोक्ति नहीं कह सकते, ये हरियाणा की जनता का एक फैसला है और जनता लोकतंत्र के अंदर और सबसे बड़ी बधाई के पात्र है वो लोग जिन्होंने बड़ी सूझबूझ के साथ, सूझबूझ के साथ अपना मत का प्रयोग किया और मत का प्रयोग करना भी चाहिए। बड़ौदा के लोगों ने एक निष्पक्ष लोकतंत्र प्रदान किया।
और ये सब बधाई के पात्र हैं। और भारतीय जनता पार्टी को इस जो हार है इससे सबक लेकर, ये किन कारणों से उनकी हार हुई इसकी सबक लेकर फिर दोबारा से, जैसे एक युद्ध में योद्धा होता है घायल हो जाता है, फिर उसी ऊर्जा के साथ अपनी गलतियों को दूर करके, जैसे अब चिंतन शिविर होता है, हर इलेक्शन के बाद चिंतन शिविर होता है, ये अब भी चिंतन शिविर होगा, लेकिन इन सब गलतियों को दरकिनार करके फिर आने वाले युद्ध के लिए तैयार होना चाहिए। लेकिन आज की डेट में अगर हम कहें कि जो सच्चाई है, जो हरियाणा की जनता ने बताई है कि हरियाणा की जनता ने पूर्ण रूप से विकास को दरकिनार कर दिया है, यानी हरियाणा की जनता को विकास नहीं दिख रहा, और इसका ये प्रमाण है क्योंकि लोग डेमोक्रेसी में तथ्यों के आधार पर बातें होती हैं, जो स्थिति होती है मौजूदा स्थिति उस पर बातें होती हैं। मौजूदा स्थिति के अंदर इंदू राज की जीत ने congress के अंदर एक नई जान फूंक दी है और भारतीय जनता पार्टी का खेमा। और सबसे बड़ी बात यह है, जो अहम बात यह है कि आज भारतीय जनता पार्टी की सारी स्टेट इकाइयां जश्न मना रही हैं बिहार के, और हरियाणा की जो इकाई है वो जश्न भी नहीं मना सकती, क्योंकि अगर वो जश्न मनाती है तो किस बात का जश्न मनाएंगे। यानी हुड्डा ने चारों तरफ से bjp को एक असहाय कर दिया है, सारे शस्त्रों को असहाय कर दिया है। और धनखड़ जी के लिए भी आने वाले दिनों के अंदर अग्नि परीक्षा होगी, क्योंकि हाईकमान आंसर जरूर मांगेगा कि ये इस हार का कारण क्या है। ये हमारी एक्सक्लूसिव रिपोर्ट थी जो मेरी डॉक्टर स्वास्तिक शर्मा की।
ताज़ा अपडेट्स व बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें Arth Parkash TV और बेल आइकन दबाना ना भूलें।